दोस्तो हमारी चैनल घरेलू नुसके को लाइक करें, कमेंट करें, सेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना भूलें दोस्तो पपीता कर्बोहईड्रेट, फाइबर, प्रोटीन, विटामिन सी, विटामिन ए, विटामिन बी नाइन, पोटेश्यम, मेगनीश्यम आदी पोसक ततों से भरपूर होता है इन पोसक ततों की उपस्तिती के कारण पपीता सेहत के लिए बहुत लाबकारी माना गया है आईए जानते हैं पपीता खाने के फाइदों के बारे में पाचन दुरुस्त करे कबज, अपच और पाचन समंदी दूसरी समस्याओं से परेशान हैं तो पपीता लाबकारी हो सकता है इसमें मुझूद फाइबर पाचन किरिया को दुरुस्त रखने में साहक माना गया है वेट लोस में साहक पपीता एक लो कैलोरी फ्रूट है इसमें फाइबर मुझूद होता है ऐसे में इसे एक बार खाने के बाद जल्दी भूक नहीं लगती है और हम ओवर इटिंग से बच जाते हैं तवचा को गलोइंग बनाए पपीता में मुझूद एंटी ओक्सिडेंट्स तवचा की कोशिकाओं को हेल्दी रखने और इसकिन को गलोइंग बनाने में सायक साबित हो सकते हैं इमिनिटी बुस्ट करे पपीता में विटामिन C की परचूर मात्रा पाई जाती है ऐसे में यह सरीर की रोग परती रोधक चमता बढ़ाने में भी लाबकारी माना गया है कोलिस्टोल नियंत्रित करे स्वास्ते विशे सग्यों के मुताबिक रोजाना पपीते का सेवन करने से सरीर में बैड कोलिस्टोल की मात्रा कम हो सकती है साथी गुड कोलिस्टोल का इस्तर बढ़ सकता है BP कंट्रोल करे पपीते में मुझूद पोटेशम ब्लड प्रेसर को नियंत्रित करने में फायदिमंद साबित हो सकता है हर्दिय के लिए लाबकारी हेल्थ एक्सपर्ट का मानना है कि पपीते का सेवन करने से हर देश समंदी बिमारियों के होने का खत्रा कम रहता है क्योंकि इसके सेवन से कोलिस्टोल और ब्लड प्रेसर नियंत्रित रहते हैं दोस्तो अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और जादा से जादा सेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें